दोस्तों, बॉलीवुड के इतिहास में सिर्फ नाना पाटेकर और इरफान खान ही ऐसे दो एक्टर हैं जिन्हें best actor, best supporting actor और Best Villain तीनों ही कैटेगरी में Filmfare अवार्ड मिला है। नाना पाटेकर को 1990 में परिंदा फिल्म में गैंगस्टर अन्ना सेठ के रोल के लिए Best Supporting Actor का Filmfare अवार्ड मिला था। इसी फिल्म के लिए उन्हें उस साल Best Supporting Actor का नेशनल फिल्म अवार्ड भी मिला था। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में अंगार फिल्म के लिए उन्हें Best Villain कैटेगरी में Filmfare अवार्ड मिला था। अंगार में उन्होंने एक बदमाश बिल्डर माजिद खान का रोल निभाया था। फिर उन्नीस सौ पचानवे में उन्हें क्रांतिवीर के लिए Best Actor का Filmfare अवार्ड मिला। इस फिल्म के लिए उन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड और स्टार स्क्रीन अवार्ड भी मिला था। इस प्रकार से नाना पाटेकर ने एक ही साथ तीन बड़े अवार्ड्स जीतकर गोल्डन हैट्रिक कंप्लीट करी। नाना पाटेकर के अतिरिक्त Irrfan Khan ही ऐसे अभिनेता हैं जिन्हें best actor, best supporting actor और Best Villain तीनों ही कैटेगरी में Filmfare अवार्ड मिला है। सबसे पहले 2004 में उन्हें हासिल फिल्म के लिए Best Villain का Filmfare अवार्ड प्राप्त हुआ। उत्तर प्रदेश की स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर आधारित इस फिल्म में उन्होंने एक बदमाश छात्र नेता की भूमिका निभाई थी। उसके बाद 2008 में film life in a metro के लिए Irrfan Khan को Best Supporting Actor का Filmfare अवार्ड मिला। इस फिल्म में उन्होंने शादी के लिए उतावले एक युवक मोंटी का रोल किया था। इसी film life in a metro के लिए उन्हें 2008 का आईफा अवार्ड भी मिला था। साल 2018 में उन्हें फिल्म हिंदी मीडियम के लिए Best Actor का Filmfare अवार्ड प्राप्त हुआ। इसमें उन्होंने चांदनी चौक के एक बुटीक संचालक राज बत्रा का रोल किया था, जो अपनी बेटी का एडमिशन एक प्रतिष्ठित इंग्लिश मीडियम स्कूल में कराना चाहता है। हिंदी मीडियम में राज बत्रा के रोल के लिए उन्हें स्टार स्क्रीन अवार्ड और आईफा अवार्ड भी दिए गए थे। साल 2021 में उन्हें फिल्म अंग्रेजी मीडियम के लिए भी Best Actor का Filmfare अवार्ड दिया गया, मगर एक साल पहले 2020 में इस महान कलाकार का स्वर्गवास हो चुका था, इसलिए वो इसे स्वयं रिसीव नहीं कर सके। और अंत में चलते चलते इन अवार्ड विनिंग फिल्मों में से मेरी personal favourite films Nana Patekar की इन तीन फिल्मों में से अंगार। इस फिल्म में नाना के अलावा कादर खान, डिम्पल कपाड़िया और ओमपुरी ने भी जबरदस्त काम किया है। Irrfan Khan की इन चार फिल्मों में से हासिल डायरेक्टर तिग्मांशु धूलिया के बेहतरीन निर्देशन और Irrfan Khan के बेमिसाल अभिनय के अलावा जिम्मी शेरगिल और आशुतोष राणा ने भी बहुत अच्छा काम किया है। हर्षिता भट्ट का रोल छोटा है, मगर इस फिल्म में वह किसी अप्सरा की तरह खूबसूरत लगी हैं। दोस्तों, इन सभी फिल्मों में से आपकी फेवरेट फिल्म्स कौन सी हैं, कमेंट करके अवश्य बताएं।